मिज़ोरम, वो राज्य जहाँ भारत की सीमा म्यांमार और बांग्लादेश से मिलती है। पहाड़ों और वादियों में बसे इस जनजातीय बहुल राज्य यानी ट्राइबल स्टेट की आबादी बहुत ज्यादा नहीं है, लेकिन साक्षरता के पैमाने पर यह देश के अव्वल राज्यों में से एक है। यहाँ की एक और खासियत है, ट्रैफिक व्यवस्था चुस्त दुरुस्त है। यही कारण है कि सड़क हादसों में देश भर में होने वाली मौतों में सबसे कम मामले जहाँ होते हैं, मिज़ोरम उन राज्यों में शामिल है। इन दिनों यहाँ की हवाओं में चुनावी रंग मिला हुआ है। राज्य में नई सरकार को लेकर फैसला होना है।
Enge le a.
राजधानी आइजॉल के बाहरी इलाकों में हमने एक कपल से यही जानने की कोशिश की कि वे चुनाव को लेकर क्या सोचते हैं।
Local taxi khalh kan nia.
हम बदलाव चाहते हैं। मैं टैक्सी ड्राइवर हूँ, रोड कनेक्टिविटी को लेकर मेरी चिंताएँ हैं। सरकार को टूरिज्म बढ़ाने पर भी और ध्यान देना चाहिए। वे पर्यटकों को बेहतर सुविधाएँ देंगे तो हम जैसों को फायदा मिलेगा।
इनका सपना अपने बच्चों को पढ़ा लिखा कर आईएएस और आईपीएस अधिकारी बनाना है। इन्हें लगता है कि सरकार को उनकी मदद करनी चाहिए।
Zirna kawngah hian chuan sorkar thar ah hian sorkar sikul hi tun ai hian chei tha se sorkar hian ih mi rethei tak tak pawn sorkar sikul a kal lovin ka ih neih zawng zawng nen neih bak bakin private kan pan ta private school kha kha mi pangngai.
प्राइवेट स्कूलों की तुलना में सरकारी स्कूलों की स्थिति बहुत खराब है। प्राइवेट स्कूलों में खर्चा बहुत ज़्यादा है। सरकार अगर सरकारी स्कूलों की स्थिति को बेहतर करने पर ध्यान देगी तो इन पैसों का इस्तेमाल हम लोग खाने और दूसरे कामों में कर पाएँगे।
इस बार बात पड़ोसी और BJP शासित राज्य मणिपुर में घटी हिंसा की भी हो रही है। पिछले छह महीनों में मणिपुर के कुकी समुदाय के तकरीबन बारह हजार लोगों ने मिज़ोरम में शरण ली है। इस समुदाय के लोग मिज़ोरम के जनजातीय समुदाय से जुड़े हुए हैं। यहाँ अधिकांश लोग ईसाई धर्म को मानने वाले हैं। यही वजह है कि राज्य के मुख्यमंत्री रविवार की सुबह चर्च की सभा में शरीक हो रहे हैं। मणिपुर की हिंसा का उनके चुनावी गठबंधन पर भी असर नजर आ रहा है।
When the Manipur people, Meitei people, burn hundreds of churches there, and they are 100% against that kind of idea. To have a sympathy with the BJP at this time, it will be a big minus point for my party.
राज्य की 40 सदस्यीय विधानसभा में एक ही सदस्य BJP का है, लेकिन हर किसी के निशाने पर BJP है।
We have been witnessing.
हम लोग अपनी धार्मिक मान्यता और विश्वास पर कई तरह की पाबंदियां देख रहे हैं। मणिपुर में अल्पसंख्यकों को भी काफी नुकसान उठाना पड़ा है और वहां अब तक भारत सरकार ने कोई प्रभावी कदम भी नहीं उठाया है।
We will not be working with the BJP.
हम लोग BJP के साथ नहीं हैं। जिस तरह से उन्होंने मणिपुर मामले को हैंडल किया है, चुनाव के बाद गठबंधन का भी कोई सवाल नहीं है।
BJP ने इस बार चुनाव में कम ही उम्मीदवारों को मैदान में उतारा है। पार्टी का कहना है कि अभी उसका जीतने वाली जगहों पर ध्यान है और चुनाव के बाद गठबंधन का विकल्प खुला रहेगा।
BJP के खिलाफ नाराजगी करके आपको क्या मिलेगा बताइए? कांग्रेस के अलावा हमारे यहाँ रीजनल पार्टी किसी से दुश्मनी तो है नहीं। मणिपुर के बारे में लेकर के जो बयान देते हैं वो राजनीतिक बयान है। हम 40 पूरा नहीं लड़ेंगे क्योंकि बहुत सारे सीटों में हमारा सिर्फ टोकन प्रेजेंस है। जो प्रोपेगेंडा हुआ है कि BJP जो है क्रिश्चियन का खिलाफ है, उसके वजह से गांव में कई लोग मिसगाइड हुए हैं और तो ज़्यादा लोग BJP के साथ नहीं जुड़े।
फिलहाल पूरे पूर्वोत्तर भारत में BJP अपने सहयोगी पार्टियों के साथ सत्ता में है। इसके बाद भी BJP को उम्मीद है कि PM Modi की अपील का लाभ पार्टी को मिलेगा।
नॉर्थ ईस्ट को मुख्य धारा में लाने का काम किया तो नरेंद्र मोदी जी ने।
हालांकि विश्लेषक इससे सहमति नहीं जताते।
BJP is not a force to reckon with.
BJP यहाँ कोई बड़ी ताकत नहीं है और उनका कोई ठोस जनाधार या वोट बैंक भी नहीं है। हिंदुत्ववादी एजेंडे और BJP के एजेंडे का यहाँ कोई प्रभाव नहीं है। भाजपा के पास एक विधायक है, वो भी कांग्रेस से आए नेता हैं।
मिज़ोरम के चुनाव में क्या होगा ये तो वक्त ही बताएगा, लेकिन देखने वाली बात ये भी है कि यहाँ के चुनाव होते कैसे हैं। पार्टियों के फ्लैग्स या फिर कैंडिडेट्स के चेहरे आपको यहाँ सिर्फ और सिर्फ राजनीतिक दलों के दफ्तरों के अंदर नजर आएंगे। यहाँ पर राजनीतिक दलों पर और भी कई सारी पाबंदियां हैं। ये सब कुछ इस अग्रीमेंट के तहत हो रहा है जहां यहाँ की सिविल सोसाइटी और सारे राजनीतिक दलों ने मिलकर इसे साइन किया है। इसका मकसद एक साफ चुनावी प्रक्रिया को अंजाम देना है और इसमें खास तौर पर मनी पावर यानी पैसों का प्रभाव चुनाव पर कम से कम हो, ये भी एक अहम लक्ष्य है।
स्थानीय चर्चों और एनजीओ के वॉलंटियर्स चुनावी अभियान के दौरान हर कदम की निगरानी करते हैं। बावजूद इसके चुनौतियां कम नहीं होती।
Some people, they, they
कुछ लोग छोटा संगठन बनाते हैं और उसके नाम पर वो उम्मीदवारों से आर्थिक लाभ लेने की कोशिश करते हैं। जब हमें पता चलता है तो हम उन्हें ऐसा नहीं करने के लिए मनाते हैं। इस तरह से हम प्रचार खर्च भी कम कर रहे हैं। उम्मीदवारों ने भी कहा है कि जहां हमारा संगठन मजबूत है, वहां वो बहुत कम खर्च कर रहे हैं।
इन दावों का सच जानने के लिए हम एक चुनावी सभा में भी शामिल हुए। यहाँ जो चल रहा है वो एक मिज़ोरम की खासियत है, इसे कहते हैं कॉमन प्लेटफॉर्म। सिविल सोसाइटी इसे ऑर्गेनाइज करती है, सारे कैंडिडेट्स यहाँ आते हैं एक साथ, सिटीजन्स यहाँ के वोटर्स एक साथ आते हैं, वो अपना प्लान बताते हैं और कई बार यहाँ से सवाल भी किए जाते हैं। ज़्यादातर ये शाम को होता है जिससे कि जो यहाँ के लोग हैं वो सारे आ सके अपने दफ्तरों के बाद और बैठ सके। आप देख सकते हैं कि ये पूरा हॉल फिलहाल पैक्ड है। आइजॉल में शाम का समय, यहाँ के कैफे में धीरे धीरे भीड़ बढ़ जाती है। ऐसे ही एक कैफे में हम पहली बार वोट डालने जा रहे युवाओं से मिले।
The state actually doesn't do much for the musician.
सरकारें हमारे लिए बहुत कुछ नहीं करती। हम संगीतकार एक दूसरे के लिए कुछ करने की कोशिश करते हैं। हमारे पड़ोसी राज्य म्यूजिक फेस्टिवल मनाते हैं। हमारे पास भी ऐसे फेस्टिवल्स हैं, लेकिन वे उतने बड़े नहीं हैं।
They are not that big as compared to our neighboring Northeast state.
इस वक्त मिज़ोरम में एक भी महिला विधायक नहीं है। यहाँ महिला मतदाता कई तरह के बदलाव चाहती हैं।
There needs to be some change.
Mizoram में बदलाव की ज़रूरत है। कई युवा ऐसा महसूस करते हैं और इस बार हम युवा पीढ़ी के कई नेताओं को देख रहे हैं। इन लोगों की वजह से हम लोग उत्साहित हैं। यहाँ एक बड़ा मुद्दा नौकरियों का है। पलायन कर चुके हमारे दोस्त भी वापस आना चाहते हैं, लेकिन कोई नौकरी ही नहीं है।
No job uh, for them here.
If a Mizo teenager have a dream to become like a fashion designer,
Mizo युवा कलाकार या फैशन डिजाइनर या फिर चित्रकार बनना चाहते हैं, लेकिन ज़्यादातर माता-पिता उन्हें सरकारी नौकरी करने पर मजबूर करते हैं। माता-पिता को चाहिए कि वे युवाओं को अपनी पसंद के मुताबिक काम करने दें, उनका मार्गदर्शन करें ताकि वे अपने सपने पूरे कर सकें।
they should let them be free.
सपने और आकांक्षाओं के साथ साथ मतदाताओं में डर भी देखने को मिल रहा है। पहचान और समुदाय से जुड़े सवाल भी हैं, लेकिन इनमें से कौन से मुद्दे मिज़ोरम के अगले पाँच साल तय करेंगे, इसका जवाब जनता सात नवंबर को देगी। प्रेम भूमिनाथन के साथ जुगल पुरोहित, बीबीसी, मिज़ोरम।